नमस्कार साथियों, CEC व्याख्यान माला में आपका पुनः हार्दिक अभिनंदन। हमने अपने पिछले व्याख्यान में जयशंकर प्रसाद रचित कहानी संग्रहों पर चर्चा की थी। उनके पाँच कहानी संग्रह थे, जिनमें विभिन्न विषयों को आधार बना करके कहानियों की रचना हुई। अब हम बात करेंगे उनकी कहानियों की अंतर्वस्तु, उसके रूप विधान को लेकर। तो प्रवृत्ति अथवा रूप विधान के आधार पर अगर हम उनकी कहानियों का वर्गीकरण करें तो उनकी कहानियों में अनेक विषय मिलते हैं। सर्वप्रथम हम बात करते हैं ऐतिहासिक विषय पर आधारित कहानियाँ। विषय इतिहास को लिया है, भारत के अतीत के गौरव को लिया है और उसको वर्तमान के संदर्भ में प्रस्तुत किया है। जैसे चित्तौड़ उद्धार कहानी, अशोक, जहानारा, चक्रवर्ती का स्तंभ कहानियाँ, ये सब ऐतिहासिक विषय पर आधारित है। इसी तरह से प्रसाद जी ने यथार्थवादी कहानियाँ भी लिखी। जो यथार्थवादी कहानियाँ प्रेमचंद जी लिख रहे थे, पर प्रेमचंद की कहानियों में यथार्थ अंत तक पहुँचते पहुँचते आदर्श में परिवर्तित हो जाता था, परंतु प्रसाद की कहानियों में यथार्थवादी जो कहानियाँ हैं वो प्रारंभ से अंत तक एक उस समस्या को, उस यथार्थ को ही प्रस्तुत करती हैं। जैसे सलीम कहानी, कलावती की शिक्षा, इंद्रजाल, गुंडा कहानी। गुंडा कहानी की हम बात करें, ये मित्रों पाठ्यक्रम में भी निर्धारित है। प्रत्येक कहानी पर तो समय की सीमा को देखते हुए चर्चा नहीं की जा सकती, बीच-बीच में हम कुछ कहानियों की समीक्षा करते चले जाते हैं। तो गुंडा कहानी की बात करें तो पात्र जो गुंडा है वो ननकू सिंह जमींदार का बेटा है और एक अंग्रेजी शासकों के अत्याचारों से, उनके जुल्म को देख करके किस तरह से वे विद्रोही वृत्ति को हो जाता है। और केवल वे पात्र ही नहीं, उस समय के जितने युवक थे अधिकांशतः उन्होंने वीरता को धारण करते हुए इस तरह से अत्याचारों का मुकाबला किया और अंग्रेजी शासकों के अत्याचारों का एक और उत्तर देते हैं और दूसरी ओर निर्धनों की सहायता करते हैं।
कोई भी पीड़ित निर्धन व्यक्ति आता है तो उसकी सहायता के लिए अपना सर्वस्व समर्पण के लिए भी तत्पर हो जाते हैं। तो ये गुंडा वास्तव में वही पात्र है जो वीरतापूर्वक अपने जोश से, अपने उत्साह से, अपने बाहुबल से एक और नृशंस अत्याचारियों का मुकाबला करता है और दूसरी ओर निर्धनों की सहायता भी करता है। इसी तरह से प्रसाद जी ने मनोविज्ञान पर आधारित कहानियों की भी रचना की। वे समय देखिए, हम छायावाद में देखते हैं, छायावाद के परवर्ती काल जब प्रयोगवाद आता है तो अज्ञेय आदि मनोविज्ञान, मनोविश्लेषण पर आधारित कविताओं की रचना करते हैं काव्य के क्षेत्र में। प्रसाद ने कविता के क्षेत्र में भी मनोविज्ञान का आश्रय लिया है और कहानियों और उपन्यासों में भी। प्रतिभा, पाप की पराजय, परिवर्तन, सुनहला सांप, मधुआ, संदेह, ये इनकी मनोविज्ञान पर आधारित कहानियां हैं, जिसमें पात्रों के मन के अंतर्द्वंद्व को, उनकी मानसिक स्थितियों को बड़ी सूक्ष्मता के साथ और बड़ी सजीवता के साथ चित्रित किया गया है और उन कहानियों को पढ़ते हुए पाठक भी उनके साथ उसी तरह से तल्लीन हो जाता है। और जो फ्रायड का मनोविश्लेषणवाद था और दमित इच्छाओं को लेकर के जिस तरह से कविता के क्षेत्र में अनेक कविताएँ लिखी गई, उसी तरह से प्रसाद ने भी अनेक कहानियों की भी रचना की, मनोविश्लेषणवाद को और दमित इच्छाओं को केंद्र में रखते हुए। सुनहला सांप, प्रतिध्वनि, ये उनकी मनोविश्लेषणवाद पर आधारित कहानी है। व्यक्ति के चेतन अवचेतन स्तर पर चलने वाले द्वंद्व की अभिव्यक्ति है। प्रत्येक व्यक्ति के मन के भीतर दो धाराएँ चलती हैं, दो भावनाएँ चलती ही हैं सबकॉन्शियस माइंड में। एक और उसे लगता है कि मुझे ऐसा करना है और एक लगता है कि नहीं करना। तो करने और ना करने के, सकारात्मक और नकारात्मक, दो के भीतर निरंतर द्वंद्व चलता रहता है और इसी द्वंद्व को साक्षात रूप में अभिव्यक्त किया है अपनी कहानियों के माध्यम से। और यही मनोविश्लेषणवाद जो कहानियों का रूप हमें प्रसाद में दिखाई देता है, इसी का विकसित रूप इलाचंद्र जोशी में, जैनेन्द्र की कहानियों में मिलता है। उन्होंने भी मनोविश्लेषणवाद को केंद्र में रखकर, दमित इच्छाओं को, दमित वासनाओं को केंद्र में रख करके अनेक कहानियों की रचना की। इसी तरह से प्रसाद जी ने भावात्मक, रहस्यमयी भावना से युक्त कहानियों की भी रचना की। खंडहर की लिपि, उस पार का योगी, हिमालय का पथिक, ये इनकी भावपरक कहानियां हैं।
पूरा छायावाद स्वच्छंदतावाद कहलाता है, रोमांटिसिज्म कहलाता है। कविता के क्षेत्र में भी जो स्वच्छंदतावादी कविता रची गई तो गद्य के क्षेत्र में भी, गद्य में भी स्वच्छंदतावाद हमें उन कहानीकारों में दिखाई देता है। प्रसाद जी की कहानी रसिया बालम, मदन मृणालिनी, बंजारा, आकाशदीप, चंदा, पुरस्कार, ये रोमांटिक स्वच्छंदतावादी कहानियाँ हैं। रसिया बालम में भी एकांतिक प्रेम का वर्णन है कि जो पात्र है वो राजकुमारी को देख करके उसके मन में प्रेम का भाव जागृत हो जाता है और उसकी माता ऐसी शर्त रखती है कि जो पूरी करना संभव ही नहीं था, परंतु वे अपनी उस राजकुमारी के प्रेम में आकर के उस असंभव कार्य को करने के लिए तत्पर हो जाता है और उसकी मृत्यु हो जाती है। ऐसे ही मदन मृणालिनी कहानी, आकाशदीप पुरस्कार, ये भी एकांतिक प्रेम पर आधारित कहानी है। आकाशदीप की चंपा, पुरस्कार की माल मधुलिका, ये दोनों किस तरह से प्रेम के लिए, अपने देश प्रेम के लिए अपने व्यक्तिगत प्रेम को न्योछावर कर देती है। आकाशदीप इसी तरह की कहानी है। तो प्रसाद जी चाहे वे प्रेम प्रसंग को लेते हैं, चाहे इतिहास की घटना को लेते हैं, परंतु उसे वर्तमान के तात्कालिक संदर्भों के साथ जोड़ करके प्रस्तुत करते हैं। अगर हम उसकी पृष्ठभूमि में जाएं तो प्रसाद जी का जो रचना काल है 1910 से लेकर के 1936-37 तक का जो रचना काल है, अगर हम राष्ट्रीय स्तर पर बात करें तो राष्ट्रीय मुक्ति आंदोलन का समय है और उस समय जनता में राष्ट्र के प्रति प्रेम भाव जागृत करना सभी साहित्यकारों का मुख्य उद्देश्य था और इसी उद्देश्य को केंद्र में रख करके ही कहानियों की, कविताओं की, उपन्यासों की, नाटकों आदि की रचना हुई। प्रसाद भी जब आकाशदीप की रचना करते हैं तो उसका जो मुख्य पात्र है चंपा, वह अपने प्रेम प्रेम के लिए अपना बलिदान करने के लिए भी तत्पर हो जाती है। पुरस्कार कहानी में मधुलिका देश प्रेम के लिए अपने व्यक्तिगत प्रेम का न्योछावर कर देती है। अरुण जो है उसके देश प्रेम के लिए वे अरुण को छोड़ती है और अरुण के लिए आत्म बलिदान करने के लिए तत्पर हो जाती है। तो ये रोमांटिक या स्वच्छंदतावादी जो कहानियां हैं वे भी कहीं किसी रूप में राष्ट्रीय प्रेम से जुड़ी हुई कहानियां हैं।
इसी तरह से प्रसाद जी ने प्रतीकात्मक कहानियों की भी रचना की है। समुद्र संतरण, प्रलय, कला, पत्थर की पुकार, वैरागी, ज्योतिषमती आदि कहानियाँ, इनमें प्रतीकों का प्रयोग किया गया है। ऐसे ही प्रसाद जी ने जो हाशिए का समाज था, जो दलित वर्ग था, जो निर्धन वर्ग था, जिसकी ओर समाज उपेक्षित दृष्टि रखता था, ऐसे पात्रों को केंद्र में रखते हुए, उन्हें नायकत्व प्रदान करते हुए प्रसाद जी ने अस्मिता मूलक कहानियों की भी रचना की है। मधुआ, चूड़ी वाले, दासी, बंजारे, भिखारी, बिसाती, विराम चिन्ह, दुखिया, घीसू, नीरा, विजया, ये सब ऐसी कहानियाँ हैं जो उन उपेक्षित पात्रों को, जो समाज का वंचित वर्ग है, जो हाशिए का समाज है, उनको केंद्र में रखते हुए उनके पीड़ा को समाज से जोड़ने के लिए, उनकी पीड़ा को समाज में दिखाने के लिए, पाठकों को द्रवित करने के लिए इन कहानियों की भी रचना की है। अब प्रसाद जी की कहानियों की बात करें तो उन्होंने वातावरण प्रधान कहानियों की भी रचना की है, जिसमें परिवेश विशेष रूप से उभर करके आता है। वातावरण प्रधान कहानी का उद्देश्य जीवन की किसी एक प्रमुख भावना के प्रेरक उपादानों को कथानक के विकास का मूल कारण बनाकर कहानी का विकास करना है। जैसे हम गुंडा कहानी देखते हैं, पूरे काशी के परिवेश से ही कहानी प्रारंभ होती है। काशी दिखाते हैं कि काशी वह नगरी जहाँ शास्त्रार्थ हुआ करते थे। अजात शत्रु की परिषद में आकर के जहाँ विद्वान परस्पर शास्त्र चर्चा करते थे। शंकराचार्य और बुद्ध के मध्य जो संवाद हुआ, वाद विवाद हुआ, और वही काशी नगरी उसकी ब्रिटिश शासकों के कारण, उनके अत्याचारों के कारण उसकी कैसी स्थिति हो गई है। जो एक समय शास्त्रों की नगरी थी, वहाँ अब वेश्या व्यापार चलता है, नाच गाना चलता है, वहाँ सभी प्रकार की जो संस्कृति थी वो पतनोन्मुख हो चुकी हुई है। तो ऐसे वातावरण प्रधान कहानियां भी प्रसाद जी ने रची हैं और लेखक इन उपादानों को इतनी बारीकी से उपस्थित करता है कि वे सजीव होकर के भावना को संवेदित करने लगते हैं। Hindi की गद्य साहित्य के लेखक है रामचंद्र तिवारी, उन्होंने प्रसाद जी की वातावरण प्रधान कहानियों के विषय में ये बात कही है। और ऐसी ही वातावरण प्रधान कहानियां हैं आकाशदीप, प्रतिध्वनि, स्वर्ग के खंडहर में, बिसाती, हिमालय का पथिक, समुद्र संतरण आदि। ये अनेक कहानियाँ हैं जो वातावरण प्रधान है। इसी तरह से इनकी इन कहानियों में एक और वातावरण का चित्रण होता है और दूसरी ओर प्रसाद जी अपनी कल्पना शक्ति का प्रयोग करते हुए, अपनी काल्पनिकता से वस्तु का जो अंकन है वो बड़ा सजीव रूप में चित्रित करते हैं। इस विशेषता को देखते हुए छायावाद के प्रसिद्ध आलोचक हुए नंद दुलारे वाजपेयी। तो उन्होंने प्रसाद की इस विशेषता को केंद्र में रखते हुए कहा कि प्रसाद की कहानियों में वातावरण का चित्रण विशुद्ध कहानी के लिए कुछ अधिक हो जाता है। उनमें वस्तु अंकन की प्रवृत्ति अधिक है, जिसके कारण कहानियों की गति में किंचित शिथिलता भी दिखाई देती है। क्योंकि जब वे वातावरण का, परिवेश का चित्रण करने लगते हैं तो वे इतना विस्तृत हो जाता है कि जो कथा का प्रवाह है वे कहीं शिथिल हो जाता है। अतीत को सजीव करने की चिंता प्रसाद जी को अधिक रहती है। कदाचित इसलिए संपूर्ण कहानी असाधारण काव्यत्व के साथ प्रस्तुत होती है। तो चाहे हम आकाशदीप देखें, पुरस्कार कहानी देखें, छोटा जादूगर कहानी देखें, सभी कहानियों में वातावरण का चित्रण है और प्रसाद जी अपनी कल्पना से पात्रों को भी एक सजीव रूप प्रदान करते हैं। अब हम मित्रों बात करते हैं प्रसाद की कहानियों की विशेषताओं को लेकर के। अभी तक तो हमने उनकी कहानियों का अंतर्वस्तु के आधार पर, प्रवृत्तियों के रूप विधान के आधार पर वर्गीकरण किया। अब हम देखते हैं उनकी कहानियों की मुख्य विशेषताएं क्या है। सबसे पहली विशेषता तो यही है कि उन्होंने इतिहास के परिप्रेक्ष्य में तात्कालिक समस्याओं का चित्रण किया है। उनकी जितनी भी ऐतिहासिक कहानियां हैं उनमें तात्कालिक समस्याएं उठाई गई हैं और उनका चित्रण करना प्रसाद जी का उद्देश्य रहा है। और जो उनकी प्रारंभिक कहानियां हैं, जो छाया कहानी संग्रह में संग्रहित हैं या उसके बाद प्रतिध्वनि में संग्रहित हैं, उन प्रारंभिक कहानियों में प्रेम और करुणा का, त्याग और बलिदान का, दार्शनिकता और काव्यात्मकता का, भावुकता और चित्रात्मकता का प्राबल्य दिखाई देता है। और जो उनकी परवर्ती कहानियां हैं, जो बाद के काव्य संग्रह में, कहानी संग्रहों में प्रकाशित हुई हैं, समुद्र संतरण है या पत्थर की पुकार है, खंडर की लिपि आदि जो कहानियाँ हैं, उनमें पात्रों की मनस्थितियों का, उनके मन के भीतर चलने वाले अंतर्द्वंद्व का, भाव संघर्ष का और मनोवैज्ञानिक जो उतार चढ़ाव है, उनका बड़ा ही सजीव चित्रण प्रसाद करते हैं। तो इस तरह से उनकी कहानियों में चरित्रों की प्रधानता रही है, मनोविज्ञान की प्रधानता रही है। और प्रसाद जी की कहानियों की एक अन्य विशेषता है कि उन्होंने स्त्री जीवन के विविध आयाम प्रस्तुत किए हैं। एक और वे स्त्री को प्रेम, त्याग और बलिदान की साक्षात मूर्त दिखाते हैं और वहीं दूसरी ओर उसे स्वाभिमानी भी दिखाते हैं। पुरस्कार की जैसे मधुलिका है, उसको स्वाभिमानी दिखाया गया है। जब उसकी ज़मीन पर राजा हल जोतते हैं, जो उस समय की प्रथा थी कि राजा जिस भूमि को अपना हल जोतने के लिए स्वीकार करते हैं, तो वह जिसकी भूमि है वह अपने आप को भाग्यशाली मानता है और राजा उसके बदले में धन देते हैं उस ज़मीन के मालिक को। और जब मधुलिका की ज़मीन की बारी आती है तो वे अपने आप को गौरवान्वित अनुभव करती है कि राजा उसकी भूमि पर हल चलाएँगे। और जब वे उस भूमि का मूल्य देते हैं तो ये मूल्य लेने के लिए इनकार कर देती है और यहाँ मधुलिका का स्वाभिमान प्रस्तुत होता है। वे अरुण प्रेम करता है, वे अपने प्रेम की अभिव्यक्ति करता है, परंतु मधुलिका अपने स्वाभिमान से युक्त होने के कारण उस प्रेम को अस्वीकृत कर देती है। और फिर जब वो देखती है कि अरुण जो है वह देशद्रोही हो गया है, तो देश प्रेम के लिए वे अपने व्यक्तिगत प्रेम का भी परित्याग कर देती है। इसी तरह से आकाशदीपी चंपा को देखें हम, वे भी स्वाभिमानी है। बंधु वर्मा उसके सामने प्रेम का प्रस्ताव रखते हैं, वे उसके चरणों में भी गिर जाते हैं, परंतु वे चंपा जो है उसे अपने पिता का हत्यारा मानती है और उनसे विवाह करने के लिए स्वीकृति नहीं प्रदान करती है। वे अकेले रहना स्वीकार कर लेती है, आकाशदीप बन करके रह जाती है, परंतु वे अपने पिता के हत्यारे से विवाह करना पसंद नहीं करती। ऐसे ही देवव्रत की सुमाता, गुंडा की दुलारी, ये सभी स्त्री पात्र आदर्श बनकर के आए हैं। एक और उनमें स्वाभिमान है, दूसरी ओर प्रेम भी है, त्याग की, बलिदान की साक्षात मूर्ति रही है। नियति और समाज से संघर्षरत स्त्री पात्रों की भी वे सृष्टि करते हैं। उसे अपनी पीड़ा को, अपने संघर्षों को जिन स्त्री पात्रों ने अपनी नियति मान लिया है और मानसिक द्वंद्वों से युक्त हैं। स्त्री पात्रों की सृष्टि अपने भीतर सजीवता एवं भाव प्रवणता के गुण समाहित किए हुए दृष्टिगत हो रही है। चाहे हम प्रसाद के नाटक भी देखें तो नाटकों में भी जो स्त्री पात्र हैं वे प्रेम, त्याग, समर्पण की भावना, देश प्रेम के भाव से युक्त है और कहानियों में भी यही है। तो इस तरह से प्रसाद जी ने स्त्री पात्रों की सृष्टि ही इस रूप में की है। और उनकी कहानियों में रोमांटिक स्वच्छंदतावादी दृष्टिकोण दिखाई देता है। राष्ट्रवाद और सांस्कृतिकवाद, आदर्शवाद भी इनकी कहानियों के केंद्र में है। भारतीय संस्कृति के गौरवमय अतीत को चित्रित करना उनका मुख्य उद्देश्य रहा है। प्रसाद जी की कहानियों में एक टीस है जो सामाजिक धरातल और यथार्थ के द्वंद्व से पनपी है। उनकी कोई भी कहानी देख लीजिए, चाहे घीसू देख लीजिए, दुखिया देख लीजिए, मधुआ देख लीजिए, भिखारिन देख लीजिए, सामाजिक धरातल और यथार्थ दोनों का द्वंद्व उनकी कहानियों का में उभर कर आता है और ये एक टीस जो पाठकों को उद्वेलित कर देती है, पाठकों के भीतर भी एक भाव जगत को प्रेरित करती है। प्रसाद जी ने अपनी कहानियों के अंतर्वस्तु में कल्पना और प्रकृति चित्रण, इन दोनों का भी सुंदर समन्वय प्रस्तुत किया है। चाहे वे ऐतिहासिक विषय ले रहे हैं या समकालीन यथार्थ को प्रस्तुत कर रहे हैं या किसी सामाजिक समस्या को उठा रहे हैं, अपनी कल्पना से और प्रकृति चित्रण से उस कहानी को एक नवीन रूप प्रस्तुत प्रदान कर देते हैं। इनकी इसी विशेषता को देखते हुए आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी जी कहते हैं कि प्रसाद की कहानियाँ कल्पना प्रधान है और प्राकृतिक वातावरण का बड़ा सुंदर उपयोग करती है। उनकी अधिकांश कहानियों की रंगभूमि प्रकृति के खुले प्रसार में है। आप ग्राम पहली कहानी ही उनकी देख लीजिए, पहली कहानी के प्रारंभ में ही वो प्रकृतिक परिवेश का इतना सुंदर चित्रण कर देते हैं। उन्मुक्त वायुमंडल की विस्मयकारक और साहसिक घटनावली के बीच मनोवैज्ञानिक और सांस्कृतिक चित्रण प्रसाद की कहानियों की विशेषता है।
तो उनकी कहानियों की काल्पनिकता, प्राकृतिक चित्रण और उसमें मनोवैज्ञानिकता, सांस्कृतिक परिवेश, तो ये सारी विशेषताएँ प्रसाद जी की कहानियों में हमें दिखाई देती है। भारतीय सांस्कृतिक परंपरा और इतिहास के प्रति मोह ही है जो उन्हें बार-बार नाटक लेखन में, कहानी लेखन के लिए प्रेरित करता है। और प्रसाद साथ ही सामाजिक विद्रूपताओं पर भी व्यंग्य करते हैं। सामाजिक विद्रूपताओं पर व्यंग्य में छोटा जादूगर में दिखाई देता है, इंद्रजाल में दिखाई देता है, मधुआ में दिखाई देता है, दुखिया कहानी में दिखाई देता है। पात्रों की मनस्थितियों का बड़ा ही सूक्ष्म विश्लेषण प्रसाद अपनी कहानियों में करते चलते हैं। पात्र की मनस्थिति ऐसे साक्षात रूप में, ऐसे सजीव रूप में प्रस्तुत हो जाती है कि पाठक उसके साथ अपने आप को जुड़ा हुआ अनुभव करता है। तो इस तरह से प्रसाद की कहानियों में एक और बुद्धि तत्व है, बौद्धिकता है, दूसरी ओर उसमें भाव प्रवणता है, भावुकता भी है, अनुभूति तत्व की प्रधानता भी है और कल्पना भी है। तो इस तरह से बौद्धिकता, अनुभूति और कल्पना, इन तीनों का सुंदर समन्वय उनकी कहानियों में दिखाई देता है। तो अगर हम सार रूप में प्रसाद जी की कहानियों की विशेषताओं की बात करें तो उनकी कहानियों में लाक्षणिकता, सांस्कृतिक चेतना, प्रेमानुभूति, रागात्मकता, ऐतिहासिकता, आदर्शवादी दृष्टिकोण, ये सब दिखाई देते हैं। तो इस तरह से विविध पक्षों को लेकर, विविध आयामों को लेकर के प्रसाद जी ने अपनी कहानियों का ताना बाना बुना है। तो अभी हमने बात की उनकी कहानियों की अंतर्वस्तु, उसके संवेदना के स्तर को लेकर के। अब हम बात करते हैं प्रसाद जी की कहानियों के शिल्पगत सौंदर्य को लेकर। उन कहानियों का जो बाह्य कलेवर है, जो शिल्प सौंदर्य है, उसका जो अभिव्यक्तिगत सौंदर्य है, उसकी बात करते हैं। तो प्रसाद जी की अभिव्यक्ति में उनकी अनुभूति की ही भांति प्रांजलता, प्रौढ़ता, गंभीरता और विलक्षणता विद्यमान है। जैसी अंतर्वस्तु है, उसकी अभिव्यक्ति भी उसी के अनुरूप हुई है, वैसी ही कलात्मक अभिव्यक्ति हुई है। भाषा की बात करें तो प्रसाद जी ने कभी भी सरल भाषा का प्रयोग नहीं किया। उनकी भाषा परिष्कृत संस्कृत निष्ठ Hindi रही है।
भाषा आलंकारिक, काव्यात्मक और साहित्यिक रही है, क्योंकि उनकी रचनाएँ, उनके चाहे नाटक की बात करें, उनकी कविता की बात करें या कहानियों की बात करें, वे सामान्य पाठक के लिए नहीं है। नाटकों में तो वे स्वयं कहते हैं कि जो साहित्यिक रुचि वाले हैं उन्हीं के लिए ही मैंने नाटकों की रचना की है। इसी तरह से कहानियों की भी भाषा संस्कृत निष्ठ रही है, परिष्कृत Hindi रही है और उसमें आलंकारिकता भी विद्यमान है। प्रसाद मूलतः कवि रहे हैं, कविताओं की रचना उन्होंने की है, तो कहानियों में भी, जब गद्य में भी वो काव्यत्व लाते हैं। तो इस तरह से गद्य भी उनका काव्यात्मक हो गया है, अलंकारिकता से युक्त हो गया है। शैली की बात करें तो प्रसाद जी ने विषय के अनुरूप विभिन्न शैलियों का प्रयोग किया है और सभी शैलियाँ बड़ी लालित्यपूर्ण हैं, रोचक हैं। अधिकांशतः तो उन्होंने वर्णनात्मक शैली को अपनाया है। जितनी भी उनकी कहानियाँ हैं उनमें वर्णन वर्णनात्मक शैली रही है, पर इसके अलावा अन्य शैलियों का भी प्रयोग किया है। जैसे पत्र शैली में भी कहानी की रचना की है, उनकी देवदास कहानी पत्र शैली में रचित है। आत्मकथात्मक शैली में उन्होंने चित्र वाले पत्थर इस कहानी की रचना की है। इसी तरह से संलाप शैली, संलाप शैली में उन्होंने आकाशदीप की रचना की है। और उनकी कहानियों में सूक्तियों का बड़ा सुंदर प्रयोग हुआ है और वे सूक्तियाँ एक और जहाँ उनके सांस्कृतिक प्रेम को दर्शाती हैं, वहीं उनका इस लोक से, धरती से जुड़ाव को भी प्रस्तुत करती हैं। अब हम बात करते हैं कहानियों के संवादों को लेकर के। कहानियों में संवाद जो प्रसाद जी ने प्रयुक्त किए हैं, उससे कहानी में रोचकता आ गई है। संवाद काव्यात्मक भी है, सबल भी है और अर्थ गांधीर्य से पूर्ण भी है। और सभी संवाद कथानक और चरित्र के विकास में सहायक रहे हैं। वे कहानी को आगे गति प्रदान करने में, तीव्रता प्रदान करने में और चरित्र के चारित्रिक विकास में सहायक हुए हैं। हालाँकि कहानी में अधिक संवाद नहीं होते हैं। कहानी में लेखक जो है वो कथा के माध्यम से अपनी बात करता है, परंतु बीच-बीच में जब संवाद आते हैं वो एक और पात्रों की मनस्थिति को भी चित्रित करते हैं, पात्रों के भीतर जो अंतर्द्वंद्व चलता है उसको भी चित्रित करते हैं और पात्र की और कथानक को तीव्रता, गति भी प्रदान करते हैं। तो इस तरह से प्रसाद की कहानियों में विभिन्न संवादों का प्रयोग हुआ है। और प्रसाद की जो कहानियां हैं वे मील का पत्थर साबित हुई हैं। सभी कहानियाँ उनकी परवर्ती कहानीकारों के लिए प्रेरणा स्रोत बनी है। उनकी मनोवैज्ञानिक कहानियाँ आगे चल कर के इला चंद्र जोशी, जैनेन्द्र, कमलेश्वर आदि के लिए आधार स्रोत रही हैं। और इसी तरह से उनकी जो यथार्थ परक कहानियाँ हैं, क्योंकि परवर्ती काल में देखते हैं जैसे प्र, प्र, कविता के क्षेत्र में प्रयोगवाद और प्रगतिवाद आया, जहाँ शोषक और शोषित की समस्या को केंद्र में रखते हुए, जमींदारी को, सामंतवाद की प्रवृत्ति को केंद्र में रखते हुए कविता की रचना हुई, ऐसे ही कहानी जगत में भी सामंतवादी प्रवृत्ति के पतनोन्मुख सामंतवादी वृत्ति को सूचित करने के लिए और जमींदारों के शोषण को चित्रित करने के लिए प्रसाद ने अनेक कहानियों की रचना की है। तो इस तरह से मित्रों, आज हमने प्रसाद के कहानी संसार, प्रसाद की कहानियों की अंतर्वस्तु और उनके शिल्पगत सौंदर्य पर चर्चा की है। तो अगली बार नए विषय के साथ हम पुनः प्रस्तुत होंगे। धन्यवाद।